अब बारिश जो होती है इसके लिए एक चीज का होना जरूरी है, मतलब उस बादल को कहीं ना कहीं टकराना जरूरी है, चाहे वो ससुरा आपस में टकरा जाए, तो आपस में टकराएगा तो उतना जबरदस्त बारिश होगा नहीं, लेकिन किसी पहाड़ से टकरा जाए तो ज़्यादा जबरदस्त बारिश हो जाता है। तो इसका टकराना जरूरी है, बादल का टकराना ज़्यादा जरूरी है। तो कैसे बादल टकराएंगे? इसके लिए दो तरह की ढाल होते हैं। देखिए ये पर्वत है, तो इस ढाल को कहते हैं, हवाएं मान के चलिए इधर से आ रही है, भैया हवा तुम इधर रहो ना, ये हवाओं ये हवाओं का डायरेक्शन है ऐसे, तो जिधर से हवा आ रही है उधर भी ढाल है और जिधर जाएगी उधर भी ढाल है। ये है हमारा पर्वत। अब इसमें दो टाइप के ढाल होते हैं। ये ढाल जो पवन की ओर है, पवन मानी हवा की ओर है, और यह ढाल जो हवा से दूर है, तो पवना विमुखी से कहते हैं, विमुखी, पवना विमुखी, और इसे कहते हैं पवनाभिमुखी, पवना विमुखी। इसे इस साइड में वर्षा बहुत ज्यादा होता है और इस साइड में वर्षा नहीं होता, इसलिए इसे वृष्टि यानी वर्षा, वृष्टि छाया कहते हैं, रेन शैडो, वृष्टि छाया कहते हैं। क्या लिख दिए जी, वृष्टि छाया। इस साइड में वर्षा ही नहीं होती, इस साइड में वर्षा होती है। ऐसा क्यों? देखिए जो भी मानसून इधर से जा रहा है ना, ये यहाँ से टकराता है और ऊपर उठ के यहाँ से बादल बन एक पास इकट्ठा हो जाता है, यहाँ से उठ के जाएगा एक पास इकट्ठा हो जाएगा, और इस इसी साइड में से, से वर्षा करा देता है, इस साइड में वर्षा करा देगा। इस साइड में बहुत ही कम वर्षा होती है, तो पर्वतों के दूसरे साइड में वर्षा की मात्रा बहुत कम होती है। उस ढाल को हम लोग कहते हैं पवना विमुखी ढाल। पवना विमुखी ढाल को हम वृष्टि छाया कहते हैं, रेन शैडो एरिया कहते हैं। यहाँ वर्षा होती है लेकिन बहुत कम होती है। जैसे देखिएगा शुरुआती बरसात में एक डेढ़ घंटा बारिश हो जाती है, बाद में फिर से सड़क सूखा हो जाता है, तो उस वर्षा से कुछ नहीं होता है। तरी उरी मिल जाएगा, हाँ नया मकान बन रहा है तो उसको तरी देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ले लेगा अपने से। तो ज़्यादा वर्षा इधर नहीं होती, इधर दस परसेंट मान के चलिए, दस इधर बीस परसेंट इधर, और अस्सी परसेंट वर्षा इधर हो जाती है। ठीक है, तो ज़्यादा वर्षा इधर होगी। अब हम जब जब मानसून पढ़ाएंगे तो हम कहेंगे कि वृष्टि छाया में वर्षा नहीं होती है। आप समझ जाइएगा कि नहीं का माने कम होती है, नहीं मतलब ये नहीं कि तनिको नहीं होगा। जैसे लोग कहते हैं ना कि अरे पढ़ता नहीं है ये लड़का, तो क्या तनिको नहीं पढ़ता है, अरे कम पढ़ता है। तो जब कोई चीज़ बहुत कम हो जाती है ना तो उसको लोग कहते हैं बहुत मतलब कम है वो। तो हम जब भी बोलेंगे कि वृष्टि छाया में वर्षा होती है तो बोलेंगे नहीं होती है, लेकिन अपने में समझेंगे कि वहाँ वर्षा बहुत ही कम मात्रा में होती है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। वर्षा कितनी मात्रा में होती है? कम मात्रा में होती है। समझ में आ रहा है? धीरे धीरे समझिए।